काबिल एहतराम his excellency राजा मुनि साहब, बेपनाह मोहतरम जस्टिस I am Quddusi साहब, चीफ जस्टिस उड़ीसा, मेरे बड़े भाई माननीय श्री जगदम्बिका पाल साहब, सांसद भूतपूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, मोहतरम आली जनाब गयासुद्दीन साहब, राजकुमार खत्री साहब, नरेंद्र सिंह साहब, जोगिंदर सिंह साहब, सैयद मिराजुद्दीन साहब, अमजद खान प्रोड्यूसर ईटीवी, मोहतरम जनाब डॉक्टर राहत इंदौरी साहब, सलीम कौसर साहब, मुअज़्ज़िज़ शोराए किराम, ख़वातीन हज़रात, अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता आठ बरसों से किया हुआ वादा मैं अपने साथियों के साथ और अपने उन सरपरस्तों की और मेहरबानों की दुआएं और सपोर्ट के साथ पूरा करता आ रहा हूँ। मुशायरा बहुत होता है और मुशायरे बहुत होते रहेंगे, लेकिन ये फ़ख्र आप सबको हासिल है कि आप आज भी ये चैलेंज कर सकते हैं कि दुनिया में जश्न जमहूरियत के उन्वान से कवि सम्मेलन और मुशायरा अगर कहीं होता है तो आप सब हज़रात उसको करते हैं। आप हज़रात बखूबी जानते हैं हवा कुछ ज़्यादा मुआफिक नहीं थी, हालात कुछ ज़्यादा साजगार नहीं थे। इसमें वो हज़रात जो मुसलसल यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं वो बैनर देखकर अंदाज़ा उनको हो गया होगा। हकीकत यही है कि सिर्फ हिम्मत की बुनियाद पर आज हम और आप यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। हमारे हौसलों को यकीनन तक़वियत पहुँचती है। जिस वक्त मैंने गुजारिश की चीफ जस्टिस आली वक़ार जनाब I am Quddusi साहब से कि मैं आपको ज़हमत देना चाहता हूँ, मुत्तहिदा अरब इमारात में हम लोग जश्न जमहूरिया हिंद के उन्वान से एक मुशायरे का इनेकाद करते हैं। आप इससे वाकिफ़ थे कि क्यों मुशायरा ही चुना गया। आपने मैगज़ीन हमारी देखी, लाल किला उस पर अपनी शान व शौकत के साथ नुमायाँ था। वो ख़ुद ये ऐलान कर रहा था कि ये लाल किले को यहाँ से उठाकर दुनिया भर में ले जा रहे हैं। और ये वो तारीख़ी काम जो पहले हमारे प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये तय किया था कि अब हर बरस 26 जनवरी पर लाल किले पर मुशायरा होगा। हम लोगों ने ये सोचा कि उस कंपोजिट कल्चर को भारत के बाहर ले चलें और हमें दिखलाएं कि हमारे अपने देश का कंपोजिट कल्चर क्या है। हमारी इस मेहनतों की तायीद करने वालों में हमारे बड़े भाई जगदम्बिका पाल भी बहुत आगे रहे। इससे पहले भी दो मरतबा मैंने उन्हें तकलीफ़ दी। वो बहुत मसरूफ़ हैं, उनको आज ही वापस भी चला जाना है। उनके अपने क्षेत्र में उन्होंने अपना प्रोग्राम बनाया है, लेकिन उन्होंने कहा कि सलाहुद्दीन अगर तुम वहाँ पर यह कर सकते हो तो क्या मैं वहाँ आ भी नहीं सकता हूँ? मैं ज़रूर आऊँगा, चंद घंटों के लिए आऊँगा, लेकिन ज़रूर आऊँगा। तो मैं आपका स्वागत करता हूँ कि आपने जो वादा किया उसको निभाया और आज आप यहाँ मौजूद हैं। वक्त वक्त पर हमारा साथ हमारे his excellency Vinu राजा मुनि साहब बैठे हुए हैं, इन्होंने दिया। अपने इस पीरियड में जो तीन साल आपने यहाँ पर गुजारे हैं, अब आप जा रहे हैं, लेकिन जाते जाते आपने कुछ ऐसे काम कर दिए हैं जिसको भूलना बहुत मुश्किल होगा। पासपोर्ट के सिलसिले में जो लाइनें लगती थी उससे कौन नहीं वाकिफ है। घड़ी देखिए और फिर जाइए, दस मिनट आगे हो गए तो मालूम हुआ कि अब अंदर दाखिल नहीं हो सकते क्योंकि समय पूरा हो गया है। ऑफिस से छुट्टी लेना वो अजब एक दुश्वारी होती थी, लेकिन मैं मुबारकबाद देना चाहता हूं कि आपने अपने ज़माने में यहाँ पर एक ऐसा काम कर दिया है कि एक और दो नहीं बल्कि बारह जगहों पर आज हमारे यहाँ पासपोर्ट सुबह से लेकर शाम तक जमा कीजिए, वो वक्त कोई भी हो आप जमा कीजिए और उसकी सर्विस इस कारनामे से हम लोग आपको याद रखेंगे। लोग आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ करके छोड़ जाते हैं कि वो तो चले जाते हैं लेकिन आने वाली नस्लें भी याद रखती हैं। इसके अलावा वेलफेयर के जो काम आपने किए हैं वो लोग भूलना चाहेंगे तो भूल नहीं सकते हैं। आप चले जाएंगे, वक्त नज़दीक है, फिर आप, हम चाहते हैं कि आप फिर यहाँ पर आइए, एम्बेसडर होकर आइए और फिर हम आपका स्वागत करें। लेकिन आपने जो किया है अपने इस तीन सालों में, तो आप इसको यकीन रखिए कि हम उनमें से नहीं है जो भूल जाएं। हम याद रखते हैं कि कौन हमारे साथ क्या करके गया है। और मैं आपका बहुत ही आभारी हूँ कि मुझे मालूम है कि आज आपको दो जगहों पर और जाना है, लेकिन उसके बाद भी आप हमारे दरमियान बैठे हुए हैं। मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा। हम अपने उन मोहसिनों का अगर आज जिक्र नहीं करते हैं जिनके कंधों पर चल के जो आप देख रहे हैं इसकी जो मैंने तामीर की है, तो यकीनन मैं उन हजरात के साथ नहीं लेकिन मैं अपने साथ खुद बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी करूँगा अगर मैं आज के बज़ में पारस शहजादपुरी साहब का जिक्र नहीं करता हूँ तो ये मैं अपने साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी करता हूँ। शौकत अली मीर साहब की अगर आज मैं नाम नहीं लेता हूँ तो यकीन मानिए मजमा पूछने लगेगा कि क्या हो गया है, तुम्हारी भी गिनती एहसान फरामोशों में हो गई है। शकील अहमद साहब ने हमारे हौसले को जिस अंदाज से बढ़ाया उसके कौन भूल सकता है। तो ये उनका मजमा लगा हुआ है जिनके कंधों पर चल के मैंने इस तामीर को किया है।
मैं एक एक आदमी का बड़ा शुक्रगुजार हूँ। हमारी मेहनतें लाख हो जाएं, लेकिन अगर आप हजरात यहाँ पर नहीं मौजूद होते तो यकीन मानिए कि हमारी सारी ये मेहनतें पानी हो जाती हैं। तो मैं आप सबका भी बहुत ही ज़्यादा मशकूर और ममनून हूँ। मैं एक एक अपने साथियों का, इस मर्तबा आप हजरात ने देखा होगा कि हमारी एक कश्ती पर हमारे एक बुज़ुर्ग ने तय किया कि हम भी तुम्हारी सरपरस्ती करेंगे इन हालात में। सुइज़ अरबियन, सो हमारे हुसैन भाई यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है, जिस अंदाज से बढ़कर उन्होंने मेरा साथ दिया, मैं उनका बेपनाह मशकूर और ममनून हूँ। डॉक्टर अख्तर जहाँ मलिक साहिबा, जिनके सरपरस्ती के बगैर नामुमकिन है कि इस धरती पर कोई भी अदबी प्रोग्राम हो सके, मैं आपका भी बहुत बेपनाह मशकूर हूँ। हमारे इस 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 बरस के मुशायरे में मैं ये चाहूँगा कि मैं आपको बतलाऊँ कि तीन ऐसे लोग आगे बढ़ के आए। अल्फ़ा एम्पेक्स, उसके मैनेजिंग मैनेजिंग डायरेक्टर बहुत आगे रहे मेरे साथ, अब्दुल हकीम साहब। दूसरे हमारी टीम बहुत ही आगे रही ओमान टेक्निकल की, जिसके एमडी मोहम्मद आरिफ और उनके दो और पार्टनर्स फैसल और शम्स, इन्होंने मेरा साथ बहुत खुल के दिया। मैं एक एक का नाम अगर लूँ तो लिस्ट बहुत तवील है। मुझे मालूम है कि मेरे साथियों का वक्त बहुत कीमती है, उनको और जगहों पे जाना है और आप हजरात को भी कलाम सुनना है। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहूँगा। मैं आखिर में अपने साथियों का भी बेपनाह मशकूर और ममनून हूँ, अपनी इंतज़ामिया का बहुत ही ममनून हूँ कि जिन्होंने दिन रात मेहनत की और मेहनत करने के बाद आज हम और आप यहाँ पर बैठे हुए हैं इस मुशायरे में। मैं ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के एक एक फ़र्द का भी अपना मशकूर हूँ। आप हजरात के ताउन के बगैर ये मुमकिन न था। मैं अपनी बात को ख़त्म करते हुए एक एक हजरात का, जिन हजरात ने ताउन हमें दिया है, हमारे मुस्तफ़ा भाई सासा बैठे हुए हैं, यहाँ सामने मेरे बैठे हुए हैं, ये दुनिया में कहीं पर भी होते हैं तो मुझे एस एम एस किया करते हैं, और यहाँ पर लोग वो बैठे हैं जो पूछा करते हैं कि सलाहुद्दीन तुमने अभी तक शुरू नहीं किया। मैं अपने भाई राजकुमार खत्री का भी बहुत ही मशकूर हूँ कि वो कम से कम आए तो यहाँ पर, और अपनी बेपनाह मसरूफियत के बावजूद मुझे यकीन है कि आज का मुशायरा भी एक तारीख़ी होगा जैसा कि गुज़िश्ता बरसों में हुआ है। हमारे हुसैन साहब भी तशरीफ़ ला चुके हैं और मैं चाहूँगा कि ला के उनकी जगह में बैठा ला जाए। आइए, मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ, तशरीफ़ लाइए। मकबूल फ़िदा हुसैन साहब भी आज के इस जश्न में शरीक होने के लिए तशरीफ़ ले आए, यहाँ बैठे हुए हैं। ये आपके साथ आज इस रात में होंगे, ये शाम के में होंगे। यकीनन आज की ये शाम बहुत ही कीमती है। आज जैसा कि आप हजरात को मालूम है, आज के इस मुशायरे की मनसब सदारत पर बैठे हुए जस्टिस कुद्दूसी साहब ने आज मसनद सदारत के वक़ार में जो इजाफ़ा फरमाया है वो मुमकिन नहीं है कि उसको मैं अल्फाज से बांध सकूँ। सदारत हो रही है एक तरफ, मेहमान खुसूसी भी हमारे बैठे हुए हैं श्री जगदम्बिका पाल जी, भूतपूर्व मुख्यमंत्री, सामने लोग देख रहे हैं his excellency श्री राजा मुनि साहब बैठे हुए हैं, उनके बगल में एम एफ हुसैन साहब बैठे हुए हैं। यकीनन आज की शाम बड़ी कीमती शाम होगी। मैं आपका इस्तकबाल करता हूं अपनी इस बज़्म में आने के लिए। आप हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।